हे गाइस, आज के इस वीडियो में एक और अपना ट्रेडिंग एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं और इस एक्सपीरियंस को सुनने के बाद अगर आप ट्रेड लेंगे तो डेफिनेटली आपकी जो साइकोलॉजी है मार्केट को लेकर के वो भी इम्प्रूव होगा और साथ ही साथ अगर मल्टीपल कॉन्फर्मेशन के साथ आप ट्रेड लेते हैं तो आपके जो विनिंग का परसेंटेज है, जो भी आपका विनिंग का परसेंटेज है, 70 है, 60 है, 50 है और 80% है, वो डेफिनेटली इंप्रूव होने वाला है। तो जो भी सेटअप मुझे इस तरह का मिलता है अगर चार्ट पे जो मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ और आप उसी सेटअप को देखने के बाद ट्रेड लेने की कोशिश करते हैं तो वहां पे क्या होगा, आपके विनिंग की प्रोबेबिलिटी जो है वो बढ़ जाएगी। तो कंप्लीट डिटेल्ड वीडियो ये है, वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, क्योंकि आधी इन्फॉर्मेशन के साथ जाके जब आप ट्रेड लेंगे बिना समझे तो ऐसे में आपके लॉस के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। तो सीधा चलते हैं चार्ट पे। निफ्टी 50 का 5 मिनट का ये चार्ट है और यहाँ पे कुछ कैंडल्स का कॉम्बिनेशन मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये वाला 12:45 वाली कैंडल आपको नजर आ रही है, 6 जुलाई 12:45 वाली कैंडल। यहाँ पे अगर आप देखोगे 1 2 3 4 5, 5 कैंडल्स हैं और इन कैंडल्स को ध्यान से देखो, इनका साइज क्या है। जो सबसे पहली वाली जो कैंडल बनी है उसका साइज जो है सबसे बड़ा है, उसके बाद वाली कैंडल जो है वो अपने पिछली वाली कैंडल से थोड़ा सा छोटा है या कह ले कि ऑलमोस्ट सिमिलर है या बिल्कुल हल्का सा डिफरेंस होगा। उसका नेक्स्ट वाला कैंडल जो है वो अपने पिछले वाले कैंडल से छोटा है, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा। तो ये बेसिकली हो क्या रहा है, पहला वाला कैंडल जो है हमारा वो मोमेंटम कैंडल है। हालांकि उतना स्ट्रांग मोमेंटम नहीं है यहाँ पे, क्योंकि माराबुजू कैंडल जब बनता है या बिग बार कैंडल बनता है तो वहाँ पे बहुत ही स्ट्रांग कैंडल बनता है। लेकिन फिलहाल हम यहाँ पे ये समझते हैं लो से हाई तक भी अगर हम कंपेयर करें तो ये सबसे बड़ी कैंडल है, उसके बाद उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी और उसके बाद छोटा कैंडल यहाँ पे सबसे वाला डोजी बन गया। तो कहने का मतलब क्या है, मोमेंटम जो है धीरे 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 प्राइस का खत्म हो रहा है और ऐसे में अगर आपका मोमेंटम बाइंग साइड का खत्म हो रहा है तो आपको क्या सिग्नल मिलता है कि मार्केट में सेलिंग आने वाली है। ये आपको सिग्नल मिलता है, पहला कॉन्फर्मेशन। क्या हो रहा है दोबारा समझ लो, एक कैंडल बनी, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल बना जिसका साइज पिछले वाले से छोटा है, फिर अगली कैंडल बनी उसका साइज पिछले वाले से छोटा है और इस तरीके से यहाँ पे 5 कैंडल देखने को मिल रही है जिसमें हर एक अगला कैंडल जो है अपने पिछली वाली कैंडल से छोटा है साइज में, यानी ऊपर जाने का मोमेंटम, बाइंग साइड का मोमेंटम वो खत्म होता जा रहा है। तो इसका मतलब क्या है, इस किसी भी कैंडल का लो जैसे ही ब्रेक होता है वो हमारा पहला कॉन्फर्मेशन होगा ट्रेड में एंटर होने का। यस और नो? तो फर्स्ट कॉन्फर्मेशन मिल गया। दूसरा कॉन्फर्मेशन, अगर इस तरह का सेटअप आपको किसी रेजिस्टेंस के पास में मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया। एग्जाम्पल के लिए अगर आप इस सेटअप को देखोगे तो ये एक रेजिस्टेंस के पास बना है। कैसे? यहाँ पे देखो, ये इसका पार्ट क्या था, ये रेजिस्टेंस वाला हिस्सा है और ठीक रेजिस्टेंस के पास में ही क्या हो रहा है, मोमेंटम खत्म होता जा रहा है। ध्यान देना, अगर कोई कैंडल रेजिस्टेंस के पास में फुल बॉडी कैंडल बन जाती है और बड़ी सी बन जाती है तो ऐसे में उस रेजिस्टेंस के टूटने के चांसेस ज्यादा होते हैं।
लेकिन अगर कोई कैंडल इस तरीके से यहाँ पे बिहेवियर दिखा रहा हो कि जैसे जैसे वो रेजिस्टेंस के पास जा रहा है वैसे वैसे उसका मोमेंटम खत्म हो रहा है, तो ऐसे में क्या है आपके पास डबल कॉन्फर्मेशन है। एक तो कैंडल का कि मोमेंटम लॉस हो रहा है, दूसरा ऊपर रेजिस्टेंस है, यानी इसको क्रॉस करके ऊपर जाना भी मार्केट के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो यहाँ पे अगर आप शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देखते इस रेजिस्टेंस के ऊपर का अगर ऐसा लगा के, तो ऐसे में बाजार के नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। हालांकि यहाँ पे मार्केट जो है साइडवेज हो गया है, इसका अपना रूल है कि साइडवेज जब हो जाता है तो आपको कब निकलना है, कैसे प्लान करना है, वो तमाम चीज़ें जो है मैं अपने लाइव क्लासेस के अंदर जो कि Zoom Classes होती है वहाँ पे समझाता हूँ कि किस तरीके से आपको साइडवेज मार्केट से बचना है, किस तरीके से आपको इस तरह का बाजार जब बन जाता है तो अपने एसएल्स को बचाना है, वो तमाम डिटेल्स मैं आपको समझाता हूँ। फिलहाल यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट समझते हैं दोबारा से कि जैसे जैसे कैंडल का साइज छोटा हो रहा है, मोमेंटम लूज हो रहा है, या यूं कह लें कि जैसे जैसे लोग समझ रहे हैं कि रेजिस्टेंस के पास आ रहे हैं, वैसे वैसे बाइंग का जो लोग हैं वो कम होते जा रहे हैं, बाइंग वाले जितने भी लोग हैं वो कम हो रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, सेलिंग साइड का हमारा मूव आने के चांसेस ज़्यादा है। ठीक है, ये बात समझ में आ गया, पहला कॉन्फर्मेशन। दूसरा, रेजिस्टेंस से ऊपर, रेजिस्टेंस के ऊपर का स्टॉप लॉस लगा और जैसे ही इस डोजी का लो टूटता है आपको एंट्री ले लेनी है। अगर आप यहाँ से कंपेयर करेंगे तो 1.5 इसने दिया है, हालांकि मार्केट नीचे नहीं गया, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा। अगर आपके पास शॉर्ट ट्रेड अगर इस तरह के मिल जाते हैं तो उसमें से 60 टू 70% टाइम ऐसा होता है कि मार्केट इस तरह का सेटअप बनाने के बाद नीचे की तरफ कंटिन्यू करता है मोमेंटम लॉस की वजह से, और इसीलिए इसको मैं बोलता हूँ momentum loss trading strategy. Momentum strategy क्या होगी, अगर यहाँ पे माराबुजू बन गया, जैसे कि यहाँ पे देखो ब्रेकआउट के बाद ये कैंडल बना, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बॉडी है, तो उसके बाद मार्केट ऊपर चलेगा, this is called momentum trading. लेकिन momentum loss trading क्या होता है, जैसे जैसे मार्केट वीक होता जा रहा है, किसी भी कैंडल का लो टूटेगा और बेरिश कैंडल होता है जिसका लो टूटता है, तो ऐसे में आप एंट्री लेते हैं एंड then आराम से अपना वन इज टू टू का टारगेट जो है एक्सपेक्ट करते हैं मार्केट से। सो आई होप कि आप मेरी जो ये छोटी सी कोशिश है आपको रियल ट्रेडिंग सिखाने की, कोई भी मैं आपको मैजिक यहाँ नहीं सिखा रहा हूँ कि मैंने झूठ बोल दिया कि ये strategy 80% काम करेगी, 90% काम करेगी, ये सब फॉल्स प्रोमिसेस मुझे नहीं करना है। मैं आपको एक्चुअल में वो दिखाऊंगा जो रियल मार्केट में काम करता है। ठीक है, चाहे उसकी प्रोबेबिलिटी 50% ही क्यों ना हो, लेकिन जो जेन्युइन चीज़ें होंगी वही मैं आपको शो करने वाला हूँ। तो ये बेसिकली मैं ट्रेड करता हूँ, जब भी मुझे इस तरह का सेटअप मिलता है मैं डेफिनेटली ट्रेड करने की कोशिश करता हूँ। और हाँ, सिर्फ इसी के बेसिस पे नहीं, मुझे और भी कॉन्फर्मेशन चाहिए होता है, जैसे कि मैंने रेजिस्टेंस का कॉन्फर्मेशन ले लिया, इसके अलावा और भी चीज़ें हैं। अगर मुझे एक एक चीज़ लगा लगा के मैं देखता हूँ कि अगर मुझे मल्टीपल कॉन्फर्मेशन के साथ यहाँ ट्रेड मिल रहा है, so definitely I would love to enter. ठीक है, तो कोई भी अगर आपको क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। वीडियो अभी तक पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरह की चीज़ें रियल लाइफ वाली मैं आपको बताने वाला हूं। और यहाँ पे मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया गया है, अगर आप Zoom Classes का डिटेल लेना चाहते हैं तो seven three zero double three four three six five two पे आप कॉन्टैक्ट करके उसकी भी डिटेल ले सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल ट्रेडर बना सकती है। Thank you so much.